आज हम पढ़ेंगे Cyanobacteria के बारे में, ठीक है। Cyanobacteria जो है उसको ब्लू ग्रीन एल्गी भी बोला जाता है, मोनेरा में आता है। तो photo cyanobacteria blue green algae, algae में इसको सबसे पहले डाला गया था। सबसे पहले एल्गी में मिक्सोमाइसिटीज में रखा गया था, क्योंकि ब्लू ग्रीन कलर का होता है और फोटोसिंथेसिस से फूड मटेरियल बनाता है, ठीक है। एल्गी से मिलता जुलता बहुत सारा कैरेक्टर था, इसलिए इसको मिक्सोमाइसिटीज में रखा गया था। लेकिन बाद में ऐसा देखा गया कि इसमें कुछ बैक्टीरिया जैसे भी कुछ कुछ कैरेक्टर पाया जाता है, ठीक है। बैक्टीरिया से मिलता जुलता कैरेक्टर इसमें ज़्यादा रहता है, इसलिए इसको बाद में साइजोमाइसिटीज में डाला गया, ठीक है। पहले मिक्सोमाइसिटीज में था, बाद में साइजोमाइसिटीज में डाला गया। इसका नाम दिया गया Cyanobacteria, ठीक है। पहले इसको बोला जाता था ब्लू ग्रीन एल्गी। तो ब्लू ग्रीन एल्गी जो होता है उसके सेल देखने से पता चलता है कि ये प्रोकैरियोट होता है, प्रोकैरियोटिक होता है, ऑटोट्रॉपिक होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें रहता है chlorophyll A, carotenoid, C phycocyanin, C phycoerythrin, ये सब पिगमेंट्स इसमें पाया जाता है, ठीक है। Chlorophyll A, carotenoids, C phycocyanin, C phycoerythrin, ये चार पिगमेंट्स पाया जाता है। और सी फाइकोसाइनिन और सी फाइकोइरिथ्रिन ये दोनों का पिगमेंट के कारण इसका कलर जो होता है ब्लू ग्रीन कलर का होता है, ठीक है। हम्म, इसलिए ऑटोट्रॉपिक होता है, अपना फूड मटेरियल फोटोसिंथेसिस से अपना फूड मटेरियल खुद बनाता है, तो इसको फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया भी बोला जाता है। और ऑक्सीजेनिक ग्राम नेगेटिव Cyanobacteria होता है। Cyanobacteria जो होता है ऐसा माना जाता है जो पहला organism, first organism that produces, produced oxygen in our earth, सबसे पहला वो लिविंग ऑर्गेनिज्म जो कि फोटोसिंथेसिस से, उम, फूड मटेरियल बनाता है और ऑक्सीजन रिलीज करता है, पहला ऑक्सीजन रिलीज करता है Cyanobacteria, ऐसा माना जाता है, ठीक है। इसलिए इसको ऑक्सीजेनिक बैक्टीरिया भी बोला जाता है। इसके सेल का स्ट्रक्चर होता है ऐसा, ये gram negative, gram negative photosynthetic autotrophic bacteria होता है ये, ठीक है। हम्म, हम लोग जानते हैं कि मोनेरा में आता है और मोनेरा में जो भी आता है उसके न्यूक्लियस प्रिमिटिव टाइप होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट रहता है, न्यूक्लियोलस एब्सेंट रहता है। इस टाइप का जो न्यूक्लियस होता है उसको बोला जाता है न्यूक्लियोइड, ठीक है। सेल का स्ट्रक्चर प्रिमिटिव होता है, पूरे मोनेरा टाइप होता है।
ऐसा देखा गया है कि cyanobacteria सब टाइप का होता है, जैसे unicellular, multicellular, filamentous, branch, unbranch, सभी टाइप के cyanobacteria पाया जाता है। ठीक है, जैसे यूनिसेल्यूलर, इसका एग्जाम्पल है क्रोकोकस। यूनिसेल्यूलर cyanobacteria क्रोकोकस होता है, बाहर से चारों तरफ म्यूसिलेजिनस शीथ पाया जाता है और बीच में साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म में प्रिमिटिव न्यूक्लियस। ठीक है, तो यूनिसेल्यूलर cyanobacteria का एग्जाम्पल है क्रोकोकस। ऐसे स्पेरिकल भी होता है और इस टाइप के यूनिसेल्यूलर cyanobacteria भी देखा गया है जिसमें स्टॉक पाया जाता है, ऊपर एपेक्स रहता है, बेस एंड एपेक्स। इसका एग्जाम्पल आएगा डार्मोकार्पा केमोसाइफोन, यूनिसेल्यूलर लेकिन base and apex, apex present. ठीक है, यूनिसेल्यूलर राउंडेड। मल्टीसेल्यूलर, मल्टीसेल्यूलर भी होता है, बहुत सारा यूनिसेल्यूलर एक साथ ग्रुप में पाया जाता है, म्यूसिलेजिनस शीथ से चारों तरफ ढका हुआ रहता है। ठीक है, ग्लियोकैप्सा, माइक्रोसिस्टिस, कॉलोनियल एल्गी बोलते हैं इसको। ठीक है, मल्टीसेलुलर होता है, कॉलोनियल, कॉलोनी के रूप में पाया जाता है, चारों तरफ म्यूसिलेजिनस शीथ से ढका रहता है। इसका एग्जाम्पल आएगा माइक्रोसिस्टिस, ग्लियोकैप्सा, मेरिस्मोपेडिया, ट्राइको, ट्राइकोडेस्मी, डेस्मीमेटा। ऐसा बहुत सारा एल्गी है जो कि मल्टी सेलुलर कॉलोनियल होता है। ठीक है, बहुत सारे एल्गी होता है जो कि ऐसे फिलामेंटस होता है, फिलामेंटस अनब्रांच्ड, जैसे नॉस्टॉक एनाबिना। ठीक है, cyanobacteria सभी जगह में पाया जाता है, फ्रेश वाटर में पाया जाता है, मॉइस्ट सॉइल में पाया जाता है, गीले सॉइल में पाया जाता है, धान के खेतों में पाया जाता है। सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन करने का भी इसका स्पेशल टाइप का कैरेक्टर पाया जाता है। ठीक है, फिलामेंटस एल्गी में आता है ऑसिलेटोरिया, कॉलोनी बना के, जैसे फिलामेंटस है लेकिन कॉलोनी बना के भी रहते हैं, जैसे नॉस्टॉक, एनाबिना, माइक्रोसिस्टिस। बहुत बार कई cyanobacteria को देखा गया है कि ओशन, समुद्र में पाया जाता है। बहुत सारे cyanobacteria गीले पेड़ में, गीले दीवार में, दीवार में भी हम लोग देखे हैं कई दीवार जो होता है पूरा ग्रीन हो जाता है, तो cyanobacteria रहता है उस टाइप का, जैसे फॉर्मिडियम, ऑसिलेटोरिया, मैस्टिगोक्लेडस, ये सब दीवार में ग्रो करने वाला cyanobacteria होता है। बहुत सारे cyanobacteria ऐसा देखा गया है कि गर्म पानी के झरने में पाया जाता है, 70 से 75 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म पानी में ऐसे cyanobacteria पाए जाते हैं। ठीक है, इस टाइप से फिलामेंटस cyanobacteria का एग्जाम्पल आएगा नॉस्टॉक एनाबिना, जो कि अनब्रांच्ड होता है। ठीक है, बहुत सारे जैसे ट्राइकोडेस्मियम इरिथ्रियम, समुद्र में पाए जाने वाले रेड कलर के cyanobacteria होता है, ठीक है। और बहुत सारे cyanobacteria प्लांट्स के लीप में, थैलस में पाए जाते हैं, जैसे Bryophyta. Bryophyta में एंथोसिरस का जो थैलस होता है उसके, अ, थैलस के बीच में ऐसा देखा गया है कि नॉस्टॉक कॉलोनी पाया जाता है। नॉस्टॉक कॉलोनी एंथोसिरस थैलस के अंदर में पाया जाता है। साइकस के कोरोलॉइड रूट्स में एनाबिना पाया जाता है, ठीक है। हम्म, एजोला एक Pteridophyta होता है, उसके लीप में एनाबिना पाया जाता है। तो इस टाइप का cyanobacteria क्या करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं, एटमॉस्फेयर के जो नाइट्रोजन है उसको फिक्स करते हैं, ठीक है। तो इससे नाइट्रोजन फिक्सेशन बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए बहुत सारे प्लांट्स जिसको कि नाइट्रोजन ज़्यादा चाहिए ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए, उसको उसमें cyanobacteria को डाला जाता है, ठीक है। cyanobacteria को डालने से उसका प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। जैसे धान के खेतों में, धान के खेतों में cyanobacteria यूज़ करके ऐसा देखा गया है कि धान के प्रोडक्शन 50% तक बढ़ जाता है, 50% तक अच्छा धान, उम, का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट देखा गया है cyanobacteria का यूज़ करने के लिए, क्योंकि नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं, नाइट्रोजन धान के प्लांट्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। हम्म, एनाबिना ये भी अनब्रांच्ड फिलामेंटस थैलस होता है। ऑसिलेटोरिया, ऑसिलेटोरिया भी फिलामेंटस स्ट्रक्चर होता है, लेकिन ऑसिलेटोरिया में क्या होता है, म्यूसिलेजिनस शीथ नहीं पाया जाता। ज़्यादातर cyanobacteria जो होता है उसके बाहर म्यूसिलेजिनस शीथ पाया जाता है। ऑसिलेटोरिया फिलामेंटस होता है लेकिन इसमें, अ, म्यूसिलेजिनस, अ, नहीं पाया जाता, ठीक है। इस टाइप का जो फिलामेंट होता है इसको बोला जाता है ट्राइकोम, जो म्यूसिलेज से ढका हुआ नहीं रहता, ठीक है। कुछ cyanobacteria ऐसा लगता है कि ब्रांचिंग नहीं है, ये फॉल्स ब्रांचिंग पाया जाता है, फिलामेंटस स्ट्रक्चर है लेकिन इस टाइप से, अ, अरेंज रहता है, देख के लगता है कि ब्रांच है, अनब्रांच थैलस, तो इससे फॉल्स ब्रांचिंग पाया जाता है। साइटोनिमा, साइटोनिमा cyanobacteria में ऐसा देखा जाता है, ठीक है। बहुत सारे cyanobacteria ऐसा होता है जिसमें हेट्रोसिस्ट स्पेशल टाइप का स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसको बोला जाता है हेट्रोसिस्ट। हेट्रोसिस्ट, अ, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में भी हेल्प करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन में भी हेल्प करते हैं, ठीक है। हेट्रोसिस्ट में नाइट्रोजन फिक्सेशन भी होता है और हेट्रोसिस्ट जब थैलस से अलग हो जाता है तो उससे नया थैलस बन जाता है। इस टाइप से वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन भी हेट्रोसिस्ट से होता है, ठीक है। बहुत सारे cyanobacteria जो होता है <clears throat> जैसे स्पाइरुलिना, लिंचबाया, ठीक है, अनब्रांच फिलामेंटस होता है, और स्पाइरुलिना जो होता है उसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है, बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ प्रोटीन पाया जाता है और कुछ एमिनो एसिड्स भी पाया जाता है। इसलिए स्पाइरुलिना जो होता है एडिबल होता है, इसको मेडिसिन के रूप में यूज़ किया जाता है, ठीक है। ग्लियोट्राइकिया जिसमें हेट्रोसिस्ट पाया जाता है और ब्रांच्ड थैलस जैसा दिखता है लेकिन अनब्रांच्ड होता है, ठीक है। बहुत अलग-अलग टाइप के cyanobacteria पाया जाता है, यूनिसेल्यूलर से शुरू करके मल्टी सेलुलर फिलामेंटस ब्रांच तक पाया जाता है। अब हम देखेंगे, अ, सेल स्ट्रक्चर, ठीक है। ब्लू ग्रीन एल्गी जो होता है इसके सेल स्ट्रक्चर को जब हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखते हैं तो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया जैसे दिखता है, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया जैसे दिखता है, ठीक है। पूरे जो सेल वॉल होता है बहुत ही कॉम्प्लेक्स टाइप का स्ट्रक्चर होता है इसके सेल वॉल का। तो सबसे बाहर तो म्यूसिलेजिनस शीथ पाया जाता है, सबसे बाहर म्यूसिलेजिनस शीथ। सेल वॉल को चार लेयर में बांटा गया है, जो सेल वॉल है उसको चार लेयर में बांटा गया है क्योंकि बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड, बहुत सारे कॉम्प्लेक्स, अ, स्ट्रक्चर होता है, उम, कई चीज़ों से बना होता है, ठीक है। मेन जो चार वॉल होता है, चार वॉल में सबसे अंदर सेल मेम्ब्रेन, सबसे अंदर का लेयर जो होता है वो सेल मेम्ब्रेन होता है जो कि लाइपोप्रोटीन का बना होता है, लिपिड्स एंड प्रोटीन का बना होता है। उसके बाद L two and L three जो है म्यूकोपॉलीमेरिक से बना होता है, aniline, glucosamine, muramic acid, glutamic acid, alpha di aminopalmitic acid, ये सब चीज़ों से बना होता है, ठीक है। और सबसे बाहर रहता है म्यूसिलेजिनस शीथ, पूरे म्यूसिलेज से कवर रहता है, ठीक है। ये म्यूसिलेज जो होता है इसको बहुत अच्छे से माइक्रोस्कोप में देखने से ऐसा दिखता है कि होमोजीनियस मैट्रिक्स, मतलब इसमें जो मैट्रिक्स है पूरे समान टाइप से डिस्ट्रीब्यूटेड रहता है, एकदम समान रूप से डिस्ट्रीब्यूटेड रहता है और छोटे-छोटे माइक्रोफाइब्रिल्स पूरा इसमें जाल जैसा फैला हुआ रहता है, ठीक है। छोटे-छोटे माइक्रोफाइब्रिल मतलब पूरे छोटे-छोटे फाइबर लाइक स्ट्रक्चर्स पूरे जाल जैसा स-, फैला हुआ इसमें रहता है। पेक्टिक एसिड म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स का बना होता है, ठीक है। म्यूसिलेज जो होता है वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं। तो सबसे पहले जब सेल को देखेंगे हम, सेल वॉल बहुत ही मोटा होता है, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है, चार लेयर का बना होता है, ठीक है। सबसे बाहर होता है म्यूसिलेज का लेयर जो कि होमोजीनियस मैट्रिक्स से बना होता है, इसके अंदर छोटे-छोटे माइक्रोफाइबर्स जाल जैसा फैला हुआ पूरा पड़ा रहता है। पेक्टिक एसिड म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स का बना होता है, ठीक है। इसके अंदर mucopolymeric, aniline, glucosamine, muramic acid, glutamic acid, alpha di aminopalmitic acid, ये सब का बना होता है। सबसे अंदर रहता है सेल मेम्ब्रेन लाइपोप्रोटीन का बना होता है। इस टाइप के इसका मेन जो वॉल होता है, आउटर वॉल जो है लाइपोपॉलीसेकेराइड्स का बना होता है और इनर वॉल पेप्टाइडोग्लाइकॉन का बना होता है, ऐसा देखा गया है, ठीक है। हम्म। ये था इसका wall, L one, L two, L three, L four, इस टाइप से चार लेयर दिखाया गया है। सेल वॉल चार लेयर का बना होता है, L one, L two, L three, L four, ठीक है। और अंदर का जो सेल मेम्ब्रेन होता है, प्रोकैरियोट्स में हम लोग जानते हैं कि अंदर का जो सेल मेम्ब्रेन होता है वो फोल्डेड रहता है, किसी किसी जगह में फोल्ड रहता है, जिसको बोलेंगे मीजोसोम। मीजोसोम जो होता है रेस्पिरेशन में हेल्प करता है, इसमें रेस्पिरेटरी एंजाइम पाया जाता है, ठीक है। और बीच में सेंटर में, सेल के जो सेंटर होता है उसमें सर्कुलर नेकेड डीएनए पाया जाता है, बहुत बड़ा सर्कुलर नेकेड डीएनए पाया जाता है, ठीक है। नेकेड डीएनए इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें हिस्टोन प्रोटीन नहीं रहता। ज़्यादातर सिंपल जो डीएनए होता है वो हिस्टोन प्रोटीन से कवर रहता है, लेकिन सर्कुलर बहुत लंबा डीएनए पाया जाता है, लेकिन हिस्टोन प्रोटीन इसमें प्रेजेंट नहीं रहता, इसलिए इसको नेकेड डीएनए बोलते हैं, ठीक है। छोटे छोटे आरएनए भी पाया जाता है, डीएनए भी प्रेजेंट, आरएनए भी प्रेजेंट, छोटे छोटे आरएनए पूरे साइटोप्लाज्म में पाया जाता है, ठीक है। और छोटे छोटे गैस वैक्यूल्स पाया जाता है। फोटोसिंथेसिस से जो फूड मटेरियल स्टोर करके रखते हैं वो है साइनोफिशियन स्टार्च। साइनोफिशियन स्टार्च के रूप में फोटोसिंथेसिस से फूड मटेरियल को कलेक्ट करके रखते हैं cyanobacteria, ठीक है। अब देखो किनारे किनारे थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन पाया जाता है। हम लोग जानते हैं कि इसमें पिगमेंट्स पाया जाता है, फोटोसिंथेसिस करते हैं, जो पिगमेंट्स है थाइलेकॉइड में पाया जाता है और ये थाइलेकॉइड किनारे किनारे रहता है, ठीक है। तो क्रोमेटोफोर पिगमेंट्स जब केवल किनारे किनारे रहता है उसको बोला जाता है क्रोमोप्लाज्म, ठीक है। प्रोटोप्लास्ट के जो आउटर एरिया रहता है उसमें थाइलेकॉइड पिगमेंट पाया जाता है, तो इसको बोलेंगे क्रोमोप्लाज्म, ठीक है। फाइकोबिलिज्म प्रेजेंट, फाइकोबिलिज्म मतलब जो थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन रहता है उस थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन में छोटे छोटे ग्रैन्यूल्स जुड़ा हुआ रहता है, इसको बोला जाता है फाइकोबिलिज्म, ठीक है। थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन में छोटे छोटे ग्रैन्यूल पाया जाता है जिसको बोला जाता है फाइकोबिलिज्म। ये फाइकोबिलिज्म, क्रोमोप्लाज्म, ये cyanobacteria का स्पेशल कैरेक्टर है, ठीक है। राइबोसोम पाया जाता है जो कि सेवेंटी एस टाइप होता है। हम लोग जानते हैं प्रोकैरियोट्स जो है उसमें सेवेंटी एस टाइप राइबोसोम पाया जाता है और यूकैरियोटिक जो सेल होता है उसमें एट्टी एस टाइप राइबोसोम पाया जाता है, ठीक है। तो क्या हुआ, सबसे बाहर चार layer L one, L two, L three, L four, चार लेयर का सेल वॉल पाया जाता है। अंदर जो प्रोटोप्लाज्म पाया जाता है उसमें सर्कुलर नेकेड डीएनए रहता है, छोटे छोटे आरएनए पाया जाता है, किनारे किनारे थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन पाया जाता है और बहुत सारे चीज़ें जैसे gas vacuole, cyanophycean starch, protein, oil drops, ये सब चीज़ें अंदर भरा हुआ पाया जाता है, ठीक है। हम्म, ये था सेल स्ट्रक्चर।
अब इसमें एक स्पेशल टाइप का स्ट्रक्चर पाया जाता है हेट्रोसिस्ट। बहुत सारे Cyanobacteria हम लोग हम लोग देखे हैं कि हेट्रोसिस्ट प्रेजेंट रहते हैं, जैसे नॉस्टॉक, एनाबिना, एक स्पेशल टाइप का स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसको बोला जाता है हेटेरोसिस्ट। ये हेट्रोसिस्ट जो है नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करता है, उसके, उसको भी हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। तो हेट्रोसिस्ट को जब हम लोग देखेंगे तो सिंपल सेल जो है उसका लेयर जो है फिर भी पतला होता है, हेट्रोसिस्ट का लेयर और मोटा होता है, आउटर लेयर सेल वॉल जो है और मोटा होता है, ठीक है। सबसे बाहर म्यूसिलेज का लेयर पाया जाता है, उसके बाद थिक पैक्टिन एंड सेलुलोज का लेयर पाया जाता है, मोटे पैक्टिन सेलुलोज का लेयर पाया जाता है, और अंदर जो होता है सेलुलोज का लेयर पाया जाता है, ठीक है। मेन सेल वॉल को हम लोग दो भागों में बांट सकते हैं, बाहर थिक पैक्टिन एंड सेलुलोज का लेयर, अंदर केवल सेलुलोज का लेयर, ठीक है। आउटर वॉल फाइब्रस होता है, मिडिल जो होता है होमोजीनियस, मतलब एक ही टाइप से पूरा फैला हुआ रहता है, और इनर जो होता है लैमिनेटेड होता है। और ये है प्लाज्मोडेस्मेटा, एक सेल का दूसरे सेल से कनेक्ट रहता है क्योंकि छोटे-छोटे पोर रहता है बहुत सारा, ठीक है। इसको बोलेंगे पोलर पोर। बाद में क्या होता है, जब हेट्रोसिस्ट थोड़ा मैच्योर हो जाता है तब ये पोलर पोर बंद हो जाता है, क्योंकि इस टाइप का एक स्ट्रक्चर अंदर बन जाता है जिसको बोलेंगे पोलर नोड्यूल। ये पोलर नोड्यूल क्या करता है, ऐसे जगह सेट हो जाता है कि ये पोर पूरी तरह से बंद हो जाते हैं। पोर बंद हो जाने से क्या होगा, दूसरे सेल से कोई कनेक्शन नहीं रहता, ये अलग हो जाता है और कुछ दिन बाद ये अलग होके निकल जाता है और उससे नया थैलस बन जाता है, ठीक है। इस टाइप से वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में हेल्प करता है। अंदर जो साइटोप्लाज्म रहता है उसमें बहुत सारे फोटोसिंथेटिक पिगमेंट पाए जाते हैं, जिसको बोलेंगे फोटोसिंथेटिक लैमेला। बीच में बाकी सेल का स्ट्रक्चर जैसा होता है सेम हेट्रोसिस्ट का स्ट्रक्चर ऐसे ही होता है, ठीक है। ग्लाइकोलिपिड्स, एसाइल लिपिड्स, इस टाइप का फूड मटेरियल स्टोर रहता है, ठीक है। ऑरेंज और ब्राउन कलर का ये होता है। सेम बाकी पूरे सेल के स्ट्रक्चर जैसा होता है ऐसे ही है, केवल बाहर का जो लेयर होता है मेनली दो लेयर होता है, पैक्टिन सेलुलोज का आउटर लेयर और केवल सेलुलोज का इनर लेयर, ठीक है। पोलर पोर पाया जाता है प्लाज्मोडेस्मेटा के साथ जो कनेक्शन, बाकी सेल के साथ कनेक्शन के लिए। बाद में पोलर नोड्यूल बनने के कारण पोलर पोल पोर जो है बंद हो जाता है। इसके अंदर जो है बहुत सारे फोटोसिंथेटिक लैमेला पाया जाता है और ग्लाइकोलिपिड्स, एसाइल लिपिड्स, ये सब फूड मटेरियल कलेक्ट रहता है, ठीक है। ये था हेट्रोसिस्ट का स्ट्रक्चर। स्पेशल टाइप का सेल होता है, केवल Cyanobacteria में ही देखा गया है, ठीक है। अब देखेंगे रिप्रोडक्शन इन Cyanobacteria.
मेनली रिप्रोडक्शन दो टाइप से होता है, vegetative reproduction and asexual reproduction. ठीक है, पूरे लाइफ साइकिल में फ्लैजेला एब्सेंट रहता है cyanobacteria. इसको हम लोग पहले भी पढ़े थे कि रोडोफिसी और cyanobacteria ये दोनों में बिल्कुल फ्लैजेला नहीं पाया जाता। ठीक है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो है चार टाइप से होता है, binary fission, heterocyst, fragmentation, by the formation of separated disc. सबसे पहले बाइनरी फिशन। बाइनरी फिशन के बारे में हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि जो सेल होता है वो उसमें बीच में कॉन्स्ट्रिक्शन आ जाता है और सेल दो भागों में बट जाता है। ठीक है, सेल का पूरा पार्ट, न्यूक्लियस, साइटोप्लाज्म सब दो भागों में बट जाता है और नया नया, अ, सेल बन जाता है। इस टाइप का जो रिप्रोडक्शन होता है इसको बोला जाता है बाइनरी फिशन। एक सेल दो भागों में बट गया और दो डॉटर सेल बन गया। ठीक है, हम्म, हेट्रोसिस्ट। हेट्रोसिस्ट अभी हम लोग देखे थे कि सेल के बीच में जो हेट्रोसिस्ट होता है वो जब अलग हो जाता है थैलस से तो उससे नया थैलस बन जाता है। ठीक है, बाय फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन मतलब कोई भी सेल, जैसे ऑसिलेटोरिया, कोई भी थैलस कहीं से भी एक्सीडेंटली अलग हो जाए तो उससे नया थैलस बन जाएगा, इसको बोला जाता है फ्रेगमेंटेशन। इसका एग्जाम्पल आएगा Oscillatoria. By the formation of separated disc. कई बार क्या होता है, जैसे, अ, थैलस है, ठीक है, थैलस बहुत मल्टी सेलुलर थैलस है, बीच में म्यूसिलेज जमा हो जाता है, बीच बीच में म्यूसिलेज जमा हो जाता है। म्यूसिलेज जैसे ही जमा हुआ तो सब अलग-अलग हो जाता है, जिस जगह म्यूसिलेज है वहाँ से बाकी थैलस अलग हो जाता है। तो इसको अलग-अलग जो जगह है उसको बोलेंगे सेपरेशन डिस्क, सेपरेट कर देता है थैलस को कई भागों में। ठीक है, इस टाइप से जितने भी अलग-अलग भाग होता है नया थैलस बना देते हैं, इसको बोलेंगे by the formation of separator disc. By hormogones, कुछ cyanobacteria में हॉर्मोगोन्स से भी देखा गया है कि जो, अ, फिलामेंटस थैलस होता है उसमें बहुत सारे ऐसे गोल गोल स्ट्रक्चर बन जाता है। ठीक है, कई भागों में अलग हो जाता है और हर भाग जो है, अ, अलग होके नया थैलस बनाते हैं। ठीक है, इसको इस टाइप का जो स्ट्रक्चर होता है इसको बोला जाता है हॉर्मोगोन्स। इसका एग्जाम्पल आएगा नॉस्टॉक, ऑसिलेटोरिया, कैलोथ्रिक्स, लिंचबाया, ये सब में ऐसा देखा गया है। अब देखेंगे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ठीक है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है कुछ स्पोर्स के द्वारा होता है, जैसे एकाइनेट्स, हार्मोस्पोर, एंडोस्पोर, एक्सोस्पोर, ये सब के द्वारा होता है। ठीक है, सबसे पहले हम लोग देखेंगे हार्मोस्पोर।
जब थैलस कुछ Cyanobacteria में ऐसा देखा गया है कि जैसे लंबे थैलस है, ठीक है, थैलस मल्टीसेलुलर थैलस, तो एक सेल के अंदर के जितने प्रोटोप्लाज्म है, ठीक है, गोल हो जाता है, चारों तरफ मोटा वॉल बन जाता है और अंदर के प्रोटोप्लाज्म कई भागों में बढ़ जाता है, कई भागों में बढ़ जाता है। अंदर का जो प्रोटोप्लाज्म वाला भाग है कई भागों में बढ़ जाता है, बाहर की ओर मोटे थिक वॉल बना लेते हैं और हर छोटा-छोटा गोल-गोल भाग जो होता है वो एक-एक स्पोर बन जाता है, ठीक है। जब सेल वॉल रप्चर हो जाता है पूरे स्पोर बाहर निकल जाता है और हर स्पोर से नया थैलस बन जाता है। इस टाइप का जो स्पोर होता है इसको बोला जाता है हार्मोस्पोर, ठीक है। हम्म। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ज़्यादातर अनफेवरेबल कंडीशन में होता है। जब अनफेवरेबल कंडीशन रहता है उस समय एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। एकाइनिट्स, कुछ थैलस में एक स्पेशल टाइप का सेल बन जाता है, मतलब जैसा सेल होता है थैलस का उसी के चारों ओर मोटे वॉल सिक्रेट करते हैं और उस सेल के अंदर बहुत सारे फूड मटेरियल कलेक्ट करके रेस्टिंग स्टेज में पड़े रहते हैं अनफेवरेबल कंडीशन में, प्रतिकूल वातावरण में, ठीक है। तो जब उसको फेवरेबल कंडीशन मिलता है उस समय एक सेल जो है थैलस से अलग हो जाता है और नया थैलस बना लेते हैं, ठीक है। इस टाइप का जो स्ट्रक्चर होता है इसको बोला जाता है एकाइनेट्स। येलो और ब्राउन कलर का होता है, फूड मटेरियल स्टोर करके चारों तरफ मोटे वॉल बना के पड़े रहते हैं रेस्टिंग स्टेज में, ठीक है। हम्म, ऐसे ही एकाइनेट्स से रिप्रोडक्शन होता है नॉस्टॉक, सिलेंड्रोस्पर्मम, एनाबिना, ग्लियोट्राइकिया, ये सब में। इसमें एकाइनेट्स है, एकाइनेट्स, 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 ठीक है। फूड मटेरियल कलेक्ट करके चारों तरफ मोटे वॉल बना के रेस्टिंग स्टेज में पड़े रहते हैं अनफेवरेबल कंडीशन में। जब फेवरेबल कंडीशन होता है तब वो अलग हो जाता है थैलस से और नया थैलस बनाते हैं, ठीक है। नॉस्टॉक, ओनाबिना, सिलेंड्रोस्पर्मम, इन लोग free living nitrogen fixing cyanobacteria होता है। इसमें जो हेट्रोसिस्ट है हम लोग जानते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करते हैं, तो ये बायो फर्टिलाइजर के रूप में सॉइल के फर्टिलिटी को बढ़ाने के लिए यूज़ किया जाता है। सॉइल में Cyanobacteria ज़्यादा से ज़्यादा डाला जाता है कि नाइट्रोजन फिक्सेशन ज़्यादा से ज़्यादा हो और प्लांट्स को मिले, ठीक है। कुछ Cyanobacteria जो, जो है वाटर को पूरी तरह से ख़राब कर देते हैं। हम लोग जानते हैं जैसे, अ, त-, पॉन्ड्स, तालाब जो होता है ग्रीन हो जाता है कई बार, बहुत ज़्यादा Cyanobacteria हो जाने से पूरे ग्रीन हो जाता है, उसको बोला जाता है वाटर ब्लूम। क्रोकोकस, माइक्रोसिस्टिस, ये सब Cyanobacteria के कारण ऐसा होता है। ज़्यादा से ज़्यादा Cyanobacteria जब बढ़ जाएगा तो चारों तरफ जो म्यूसिलेजिनस चीज़ें रहता है उसका वो सब सड़ जाता है और वाटर जो है उसको टॉक्सिक कर देते हैं, पॉइजनस कर देते हैं। इसलिए वाटर में प्रेजेंट जो छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े, फिश ये सब रहता है, मर जाता है। ठीक है, इस टाइप से कुछ cyanobacteria पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन भी कर देते हैं। नॉस्टॉक, एनाबिना, ये सब चीज़ें जो होते हैं सिम्बायोटिक एसोसिएशन के साथ भी कई प्लांट्स के साथ रहते हैं। ठीक है, जैसे साइकस के कोरोलॉइड रूट में, एंथोसिरस के थैलस में सिम्बायोटिक दोनों दोनों को हेल्प करते हैं। नाइट्रोजन फिक्सेशन करके प्लांट्स को हेल्प करते हैं, उसके बदले में प्लांट से फूड मटेरियल को एब्जॉर्ब करते हैं। ठीक है, एजोला के लीप में पाया जाता है एनाबिना, साइकस के कोरोलॉइड रूट में एनाबिना पाया जाता है, एंथोसिरस के थैलस में नॉस्टॉक पाया जाता है। इस टाइप से ओलोसिरा, ऑसिलेटोरिया, ऐसे बहुत सारे cyanobacteria रहते हैं जो कि धान के खेतों में बहुत ज़्यादा डाला जाता है और 50% तक प्रोडक्शन को बढ़ा देते हैं। ठीक है, अब देखते हैं कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कुछ cyanobacteria में एंडोस्पोर से होता है। एंडोस्पोर मतलब जैसे थैलस है, थैलस के अंदर बहुत सारा स्पोर बन जाता है और ये स्पोर अलग होके नया थैलस बनाते हैं। और कुछ cyanobacteria में थैलस के बाहर स्पोर बनता है। ये जो थैलस है, थैलस के बाहर स्पोर बनता है, उस स्पोर को बोलेंगे एक्सोस्पोर, वो भी अलग होके नया थैलस बनाते हैं। ठीक है, इसलिए एंडोस्पोर फॉर्मेशन से भी होता है और एक्सोस्पोर फॉर्मेशन से भी नया थैलस बनते हैं। एंडोस्पोर का एग्जाम्पल आएगा डार्मोकार्पा, स्टाइकोसाइफोन, और एक्सोस्पोर का एग्जाम्पल है केमोसाइफोन। ठीक है, इस टाइप से बहुत सारा एसेक्सुअल अनफेवरेबल कंडीशन में बहुत सारे मेथड से एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है। ठीक है, अब देखेंगे economic importance of cyanobacteria. Cyanobacteria का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है क्योंकि नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। ठीक है, और जैसे पॉन्ड्स में पाया जाता है, रिवर में पाया जाता है, सॉइल में पाया जाता है, तो उसमें प्रेजेंट जितने भी छोटे-छोटे ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म रहते हैं, उन लोग cyanobacteria को खाते हैं, उन लोग को खाने के लिए यूज़ होता है। जैसे फिशेस, अदर एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, उन लोगों के लिए फूड मटेरियल मिल जाता है cyanobacteria से। ठीक है, सॉइल में डालने से सॉइल का फर्टिलिटी बढ़ जाता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं, इसलिए बहुत सारे प्लांट्स के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, जैसे एनाबिना, स्पाइरुलिना, ऑसिलेटोरिया, रॉस्टॉक, सिलेंड्रोस्पर्मम, ये सब नाइट्रोजन फिक्सिंग cyanobacteria होता है। ठीक है, हार-, हार्मफुल एक्टिविटीज़ भी बहुत ज़्यादा होते हैं। हम लोग पढ़े हैं अभी कि वाटर को पूरी तरह से ग्रीन कर देते हैं, और ये cyanobacteria के चारों तरफ म्यूसिलेजिनस शीथ पाया जाता है। वो म्यूसिलेजिनस शीथ जो होता है सड़ जाता है। सड़ जाने से एक पॉइजनस केमिकल बन जाता है वाटर में, और जितने भी अच्छे अच्छे लिविंग ऑर्गेनिज्म पाया जाता है उसके आसपास सब मर जाता है, ठीक है। इस तरह से हार्मफुल एक्टिविटीज़ भी होता है cyanobacteria में, ठीक है। एक्वेटिक एनिमल्स मर जाते हैं, कुछ बैक्टीरिया ग्रो कर जाते हैं। तो बिल्डिंग में, जैसे बिल्डिंग में पूरी तरह से cyanobacteria भर जाएगा, वो सड़ जाएगा तो बिल्डिंग को सड़ा देते हैं, बिल्डिंग धीरे धीरे फट जाता है और ख़राब हो जाता है। इसका एग्जांपल है साइटोनिमा, बिल्डिंग को जो ख़राब करते हैं, ठीक है। इस टाइप से cyanobacteria जो है वो कंप्लीट हो जाता है।